तो डियर स्टुएंट आपका बहुत बहुत स्वागत है आप देख़रा है एडू मंतरा और मेरा नाम है आयूज तो स्टुएंट क्लास 9 संस्कृत का एक विडियो हम आपको दे चुके है जिसमें हमने ग्रामर का इंट्रोडक्शन आपको बताया था और पढ़ने का बेस्ट तरीका क्या बताया था कि सिमूसी और ग्रामर को हम लोग साथ साथ लेके पढ़ेंगे क्योंकि स्टुएंट ग्रामर में आपका कॉंसेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा जुरूरी है जितना ज्यादा आप यहां पे ग्रामर अच्छा आप कर लेंगे तेंथ बोड आपके लिए उत्रा ही असान होता चला जाएगा एकदम चुटकी का खेल हो जाएगा और आपका जो सिमुसी बूक है स्टुडेंट उ होता है संस्कृत का चटनी और ग्रामर है वो है main खाना तो खाना खाईए और बिच-बिच में चटनी जैसे खाते है उस तरह से ब्याकरन पढ़ेंगे और बिच-बिच में सिमुशिया को निप्टाते चलेंगे टिक है स्ट अब ही class 9 वाले बच्चा लोग हमारे जो है वो गाना गार हैंगे कि तुझे याद न मेरी आये किसी से अब क्या कहना दिल रोय की आख भर आई दिल रोय की आख भर आई किसी से अब क्या कहना तो अब सबकी याद आती है student सबको पढ़ाना है टाइम का थोरा सा कमी रह जाता ह इसलिए पढ़ाई नहीं हो पाती है, बहुत लोगों को मैं नहीं पढ़ा पाता हूँ, आपको पूरा पढ़ाऊंगा, तो आज हम लोग एक सुपर होट टोपिक करने वाले हैं, जिसका नाम है अभ्याई, बड़ा बनिया टोपिक है, पांच-दस मिनट का ये खेल होता है इस का पोस्ट माटम करेंगे, मतलब पूरा डीटेले में घुस जाएंगे, और पूरा एक एक चीज हिंग से लेके हल्दी तक आपको समझा देंगे, तो अभ्याई किसे कहते हैं, तो जो सब्द तीनों लिंग सभी विभकतिया तता तीनों बचन में परिवर्तन नहीं होता है, उसे अभ्याई काते हैं, एक ऐसा सब्द, जो ना किसी लिंग को देखकर मतलब ना कोई जेंडर के अनुशार, ना कोई बचन के अनुशार चेंज हो, उसे ही हम लोग अभ्याई काते हैं, जैसे कलास में देखते होंगे, एक हो होता है हे हर बच्चा, जिसको साइन्सों का म अभ्याई, अभ्याई क्या है कि कोई भी लिंग रहे, इस्तिर लिंग रहे, अभी समझ ये, स्रिप समझ ये, पूरा धीरे धीरे कॉंसेप्ट जाता है, कॉंसेप्ट बहुत बढ़ा चीज है स्टूडेंट, एक बढ़ में नहीं घुसता है, धीरे धीरे घुसता है, इस्त फिर पुल लिंग रहे कोई चेंज नहीं वही एस्टाइल, नपुंशक लिंग कोई चेंज नहीं, वही एस्टाइल, उसी तरह student जितनाभी नहीर सब्सका calendar विभकात नहीं, जो तिनो लिंग या कोई बचन के अनुशार न बदले उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, अब्व्य कहते हैं ठीक है स्टूडेंट अब संस्कृत अब्व्य समझाने से पहले आपको थोड़ा सा एक हिंदी में एक्जामपल देदे के आपको बताते हैं कि अब्व्य किसे कहते हैं जैसे स्टूडेंट मैं लिखूं राम धीरे चलता है बड़ा ध्यान से सुनियेगा आधा 50% 100% अब्व्य यहां से आपका किलियर हो गया होगा कि अब्व्य है क्या कुछ बच्चों का 50% किलियर होगा 50% यह एक्जामपल के बाद किलियर हो जाएगा इसलिए बने रहिएगा हमारे साथ पढ़ने का ही टेक्निक है अंत तक बने रहिए पूरा फूल इंटर्ट जलता है इक दूसरा हमने यूज किया राम के जगव वह सरवनाम का यूज किया कैसे यूज होता है पहला वीडियो में हमने आपको बताया था वह धिरे पढ़ता है डी यहां पे दो सब्द है कि राम धीरे चलता है, इसे क्या मतलब निकला कि राम धीरे चलता है, वह धीरे पढ़ता है, रामे के बारे में वह लिख गया, वह लिखाया यहां पे, मतलब कि वह धीरे चलता भी और धीरे धीरे पढ़ता भी है, यहां पे आप देखेंगे स्टूड एक जो सब्द था जो कभी नहीं वदला, वह धीरे, तो ये धीरे क्या है, एक अब्याय है, यही तो मैं आपको बताना चाहरा था, कि भाईया यही तो हम आपको बताना चाह रहे थे student कि अब्याई ऐसे चीज को कहते हैं ऐसे सब्द को कहते हैं जिसमें अगर link का भी आप change कर देंगे अगर हम यहाँ पे राम के बारे में लिखें यहाँ पे हम लिखते हैं कि सीता धीरे पड़ती हैं तो भी आप देखें धीर यहाँ चेंज नहीं हुआ, जबके हमने यहाँ पुल्लिंग से इस्तिरलिंग किया कोई change नहीं हुआ, हमने बचन का भी अगर में पडिवरतन करने यहाँ पे राम ना लिक्के बहुत सारे लरके का यूज में करूं मैं यहाँ पे लिखू लरके धीरे चलता है या लरके धीरे चलते हैं चलते हैं तो यहाँ पे आपने देखा मैं कुछ भी पडिवर्तन कर रहा हूँ वचन में पडिवर्तन कर रहा हूँ एक वचन दुई बचन इसको बहु बचन बना दिया बहुत सारे बचन लेकिन अब्या तभी तक हमने सीखा, अब आपको क्या करना है, अपने कोपी में स्रिंगार करना है, कोपी का क्या करना है, मेक अप करना है, तो कैसा मेक अप, तो कोपी का अप मेक अप फेर लवली लगाने से होगा, नहीं कोपी का मेक अप होता है, किस से, अच्छा अच्छा नोट्स बनाने से और मैं हमेशा कहता हूँ ऐसा notes बनाओ ताकि तुम exam में ऐसा marks लाओ एक अच्छे पद पे जाओ और note कमाओ तो notes ऐसा बनाओ कि note से note कमाओ जैसे हमने संस्क्रीत पढ़ा उसका notes बनाया आज note कमा रहे हैं बैठे बैठे इसी तरह आपको भी पढ़ना है और note कमाना है ठीक है तो इसको note कर लेंगे student अब चलिए एक एक अब्बे आपको बताते है जो आपके class 9 में संस्क्रीत में पढ़ना है ये तो हमने आपको हिंदी में समझाया है जस्ट इसी लिए समझाया है ताकि आपका concept किलियर रहना चाहिए भले किसी medium में हम समझे ठीक है student तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए student कुछ अब्बे मैं आपको लिखता हूँ जैसे एक अब्बे है सैने ये संस्क्रीत में अब आपको आगा सैने तो सैने का हिंदी मतलब होता है धीरे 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 से मेरे जिन्दगी में आना वही वाला धीरे सैने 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 का मतलब हुआ धीरे अब यहाँ पर एक संस्क्रीत का में एक जामपल लिखता हूँ सिसू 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 एक मिनटे हाँ पर गलती हो गया इस्टूट सिसू सैने सैने चलिती सैने सैने काते हैं एक हमने एक्जामपल लिखा उदाहरन लिखा कि सिसू सैने सैने चलिती सीसू का मतलब क्या हुआ बच्चा छोटा सा बच्चा सैने का मतलब क्या हुआ धीरे यहां पर दो सैने है तो धीरे धीरे होगा और चलिती का मतलब सिम्पल चलना तो क्या हुआ इस स्टूडेंट इसका हिंदी मिनिंग बताईए अब देखिए स्टूडेंट इसका हिंदी मिनिंग क्या हुआ बच्चा धीरे धीरे चलता है संधी किसे कहते हैं तो क्लास नाइन्थ में ग्रामर आपको इसलिए सरकार पढ़ाती है पढ़ाते तो हम है सरकार सलेबस देती है सरकार इसलिए कहती है कि क्लास नाइन्थ में ग्रामर पढ़ाओ चाहे संस्क्रीट का हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे हिंग्लिस का हो, इसलिए हो, ताकि आप Class 10 में जाये तो टॉपिक से परिचे रहे, यह नहीं कि वहाँ गये Class 10 बाला अब्वया में हां, हेलो, कौन, आप कौन, आरे मैं Class 9 में आप से नहीं मिला, Class 9 में आप कहा थे, ऐसे अप आपको बदाना है नाना नाना जी वाला नाना नहीं नाना का मतलब होता है बीना किसी के बीना जैसे किसी के बीना दिल नहीं लगता बच्चों का इसका एक मैं संस्क्रीत लिखता हूं यह संस्क्रीत मीनिंग है नाना और इसका हिंदी मीनिंग होता है बीना मतलब किसी के बीन अब नाना का मतलब क्या हो गया ग्यान, नौलेज, बुद्धी, न का मतलब नहीं, सुखम का मतलब सुख अब देखिए, संस्क्रीट तो तेंथ के बाद आपको पढ़ना है नहीं, तो संस्क्रीट में माक्स लाने के लिए स्ट्वेंट आपको कोई अचारे बनने के जुरत नहीं होती है, कि हाँ हमको उहाँ पे कोई बोर्ड इग्याम भी देने जागेगा, आपसे कोई रमायन संस्क्रीट चाहसान तो कोई सलेबस सब्जेक्ट है ही नहीं, हम कहते हैं स्ट्वेंट, बिस बास कीजिए, जैसे हमने लिखा ना, ना का मतलब हुआ बीना, ज्यान का मतलब ज्यान, नहीं का मतलब नहीं, और सुखम का मतलब सुख, एक बात याद रखेगा स्ट्वेंट, यह ज्यान है और इसके उपर अनुश्वार है, तो इसका मतलब होता है म, इसको हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं ज्यानम, लेकिन प्रमपरागत इसी टाइप से लिखाता है, तो इसी टाइप से हम लोग लिखते हैं, लेकिन जब भी अनुश्वार मनुश्वार जिसको क कि बीना ग्यान के सुख नहीं होता है तो यहां पे आपको नहीं शुखराता है यहां पर आप देखेंगे और्थ चेंज हो रहा है यहां पर ज्यान से पैसा आगया लेकिन बीना नहीं चेंज होतो यह क्या है एक अव्य है जो आपको पढ़ना है नाना वला अव्य है अब एक और अव्य हम आपको पढ़ाते हैं student जिसका नाम है नीचे नीचे में क्या है नीचे में compound है अभी मैं बंध हूँ अपार्टमेंट में नीचे का मतलब नीचे विसर्ग है तो है है ऐसे बाद निकलना चाहिए कुत्ता के तरह नहीं भाउ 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 ऐसे नहीं नीचे नीचे का मतलब होता है नीचे तो अगर आप इसका एक example देखेंगे जलम नीचे बहती अब पूछेंगा सरी एक्जाम में question आएगा यहीं सब आएगा अब अभी बताते है कैसे question आएगा अब देखेंगे जलम नीचे है बहती तो इसका क्या हो गया आर्थ बताईए तो जलम का क्या हो गया जल हो गया पानी वाटर अंग्रेजी ना बताना परता है अब देखेंए बोड में कैसा कैसा question आपको रहेगा पढ़ाएगा लिखाएगा नहीं खाली एकजाम नहीं लेगा नहीं पढ़ाएगा लिखाएगा नहीं एकजाम नहीं लेगा एकजाम हो ले तो अच्छा बात पैसा इठेगा, फी जमा कर दो, एको दिन कलास नहीं चलेगा, लेकिन फी जमा कर दो, बाहर दुनिया कहा जाएगा, दुनिया कहा जाएगा, बताईए, अभी एक मैं रॉफ कर रहा हूं, तब तक आप लोग नोट्स बनाते चले, ओ सॉरी स्टुडेंट, चलिए कोई बात न कर रहे हैं, नोट्स बनाने से पहले रॉफ कर देना ये गलत बात था, अब चलिए, जो एक्जाम में कैसे क्वेस्टन आते हैं, वो बताते हैं, आपको, रुको जरा रुको, तुझे क्या हुआ है, कैसी बेकरारी है, कैसा नसा है, हज तुम पे दिल लगाने की खता है, कैसी तेरी खुदिगर जी, चलिए, हो गया बच्चो, तीन क्वेस्टन, अब देखिए, स्टूडेंट, आप जाएंगे, एक्जाम में आप बैठे रहेंगे, तो आपको कैसे देगा, ये सब भी नहीं देगा, ऐसा ही कोई वर्ड आपको दे देगा, देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ, कि संस्क्रीट में मार्क्स उठाने के लिए संस्क्रीट आने की जुरुएत क्यों नहीं, इसके यही पे आपको पता चल जागा, अब देखिए, ये पहला क्वेस्टन आपके पास रहेगा, इसके ओप्सन आपको तीन दे देंगे, अब तो उप्सन वाला जाबाना है, ये से के भी सी आ गया है, नाना, दूसरा उप्सन आपको दे देगा मा, नहीं हाँ, राना ना चाहिए, ख दे देगा शिशू, ग दे देगा सने, ठेक है, अब स्टूडेंट ये क्वेस्टन आपको देगा एक्जाम में, ठेक है, ये कुश्चन तुमको देगा, और कहेगा कि इसमें से अब्बे पहचानों क्या है, अब देखिए स्टूडेंट, आधा से ज्यादा वच्चा जो नहीं पढ़ के गया राता है, जो लेक्षर नहीं देखा राता है, उप क्या करता है, माता को लागा, सीशू, सैने सैने चलती, पर इसका मतलब क्या हुआ, कुछो भेटी, अंठेकानी ठेकेगा, जै माता दी, जै मा सर्शती, दुर्गा माहे लच्मी मा, कौ चलो, यही कौ मार के आगे, ऐसे नहीं करना है, देखिए, आपको क्या काम करना है, जितना भी वर्ड दे आ रहे, उसको पहले ध् कुछ यह, जितना अभ्य आपने पढ़ा है, क्या रहे मन, सीसू कोनो अभ्य है, तो मन कहेगा, ना, ना है, तो काटे करा के, मन से पुछी है, रहे, चलती कोई अभ्य है, तो ना, चलती तो नहीं है, काट इसको, बचा कोन सैने सैने, बचा हाती नहीं कि यह एंसर मार आप अब्दी हाने ही, सब्वे कणी के लिए याद रखना है। बलड़े मठाव हां है। दर करों कि य हाँ आपको अब्दे अपी। के यहाँ पर कण्तेफ कारने के लिए ज्ञान वाल लीखता ही। ऑर दराहरा मंठीद्स कारा है। उसे क्वोनों मतलम नहीं पूछाइंगे ज्ञान के आप्वे है नहीं न के आप्वे है नाना के आप्वे है बिल्कुल है option क्या देदेगा ये बला question तो इसलिए देता है आप देखे कैसे बना देंगे जलम, ख, नीचे, अगा क्या हो जाएगा, बहती, अब देखिए student, ये कैसे बनाएंगे, जलम क्या अब्या है, नहीं है, नीचे क्या अब्या है, हाँ है, आगे वाला भी पॉठ लेते हैं, दिमाग से आउट भी न हो सकता है, बहती अब्या है, नहीं है, मतलब ख, एंसर क्या है, सही है, आप देखिए student, आप आपके मन में 100% बच्चा देख़ा है, 100 बच्चा, 70 बच्चा किलियर होगा की, हाँ ठीक है, इसे पकर लेंगे, 30 बच्चा कहा कि सर, हमको याद कैसे रहा कि ये अब्या है, नहीं है, कैसे याद रहा है, तो student, जितना अब्या है, आपको कल दिखा देते हैं, बस उतना याद रखिएगा, कि हाँ, अब्याय कौन-कौन है, तो नीचे होता है, सैने सैने होता है, इसका हिंदी मिनिंग ये है, सोर याद कोई से करेंगे, सोर याद भीत नहीं होता है, science मैं पढ़े में करते हैं, tuition जाते हैं, तो school जाते हैं, तो college जाते संस्क्रीट कई से याद होगा पढ़ना लेना रस्ता में गर्ल फ्रेंट से चैटिंग होता है उतना दर में उसको पढ़ना है एक बार देख लिजेगा पढ़ना अपने आप याद हो जागा तो चलिए स्टुडेंट लिख देते हैं आपको पुराव्य और उसका हिंदी मिनि ठुकड़ा दिये हमको पढ़ने का मन था समझे तो हमको कोई मत देखे स्क्रीन पर देखे समझे स्टुडेंट इस स्क्रीन पर सभी लोग देखेंगे नहीं तो फिल्म तो हम लोग बहुत ठुकड़ाएं हुए अभी जित्ता भी फिलिमाने दवंग हमी करने वाले थे लेक ठेक उसके बाद एक अब्बे आप लिख लिजिए सैने जिसका आब यह बता है धीरे धीरे से मेरे जिन्दगी में आना इंज्वाय लेके पढ़ना है सैने सैने कम तुमाई लाइफ अंग्रेजी पलस संस्क्रीत का मिक्सव क्या होगा बताईए अब एक लिखता हूं त्रि चूप चाप चूप चूप चाप कलम चाप उसी तरह बही बही का मतलब होता है बाहर जो घर से बाहर आपको निकाल देते हैं आपके ममी पापा बीना का मतलब होता है बीना अब देखिए श्रुएंठ हम जैसी पढ़ाने लगते है न तो यह गो है इधर गवने बजाना पुछिए जैसे गल्फ्रेंड फ्रेंड छोर के नहीं भाग जाती है वह पुराना जवाना हम तुम से प्यार करते यह बता नहीं सकते देखिए आपको बाज भी आ रहा होगा रे कोपी राइट लगवे भी कि रे एक और लिख लीजिए उच्चे उच्चे का मतलब होता है जोर से धीरे धीरे से और इधर जोर जोर से गाना बजा रहा है यह साउंड कम करो जी अध का मतलब होता है परारंभ यानि की स्टार्ट उसके वाद ब्रिथा लिख लिजए ब्रिथा का मतलब होता है ब्यार्थ जैसे अभी आप लोग ब्यार्थ में ने टुराते हैं पड़ते नहीं हैं यहाँ पबजी खेलेंगे मैच देखेंगे किरकेट मैच देखेंगे बिराट कोली काइसा कप्रा पहना था वो देखेंग रब्याट कोली मैंगो फुरूटी पिया की पानी पिया यह जानेंगे लेकिन यह नहीं जानेंगे कि संस्क्रीट में अभ्या है की पड़ता है आज का क्लास चलिए इतना पढ़िये उसके बाद एक लिख देते है अपी बड़ा इंपोटेंट अब है अब्या है अब्या अत्र मतलब होता है इहां ठीक है स्टुडेंट उसके बाद आपको नक्तम का लिख देते हैं नक्तम, नक्तम का मतलब होता है रात, मिरिशा, जो तुम लोग हो बच्चे, जूटे, नहीं, बच्चे लोग बड़े सचे होते हैं, जूट का खेती करता है बरका लोग सब, बच्चा सब तो भगवान का रूप होता है, अब एक, दो और मा का मतलब होता है मत, किस पाटी का मत दे रहें, ठीक है student तो इतना अब्बे आपको याद करना है, और इतना ही अब्बे आप पढ़ेंगे तो आपका काम पूडा हो जाएगा, ठीक है student तो इतना अब्बे आपको पढ़ना है, ठीक? जैसे नाना का मतलब बीना, सैने सैने का मतलब धीरे धीरे त्रिशन का मतलब चूपचाप नहीं त्रिशनीम है इसका मतलब चूपचाप बही का मतलब बाहर बीना का मतलब बीना उच्चे का मतलब जोर से अत का मतलब प्रारंब ब्रिथा का मतलब भियर्थ अपी का मतलब भी अत्र का मतलब एहां नकतम का मतलब रात मरिश कशा का मतलब जूट मा का मतलब मत अब देखिए स्टूडेंट आपको जो है एक दो और में लिख देता हूँ जैसे कदा का मतलब कब कदा का मतलब कब कुता का मतलब कहां कहां यथा तथा का मतलब जैसे तैसे क्या होगा यथा तथा का जैसे तैसे जैसे तैसे गुजर रही म कोई तो पैसे बरसा दो ना मैं पैसा बाला नहीं हूँ एक गरीब हूँ इबा का मतलब के समान हमें संस्क्रीट चे प्यार कितना ये हम नहीं बतावेंगे ये संस्क्रीट का बेटा अब्याय बताएगा चलिए अब्या को पढ़ लीजिए ठीक है स्टुडेंट अच्छा लगा क्लास करके अभी चलिए इतना नोट कीजिए तब आपको कुछ और अब्या के पॉइंट्स बता देते हैं ठीक है तो इतना आप लोग नोट कर लेंगे जितने भी बच्चे इतना नोट करेंगे और द क्या पढ़ा है माथा पर परेशर लगा के 95 ली आया कौन काम का खुशी-खुशी सत्रे ला हुए बहुत बड़ा बात है सत्र मतलब सेवेंटी सेवेंटी सेवेंजीरो ठेक है मतलब बड़ा बड़ा लोग को देखे एदाम डीनर टेबल पर बैठे दस लाग के टेबल पर बड़ेट पकोड़ा तो जामूम लगा के अगदम दारूर पी रहें हैं अगदम टेंशन में हैं कि यह वो काम है वो काम है रहे हम तो नूने रोटी खाएंगे लेकिना ने मस्त खुशी से खाएंगे उन फैदा रह रहे हैं 20 लाग के घर में भर दिन टेंशन में क्या जी बात का टेंशन बताओ संस्क्रीत को भी हम लेके पुरा पढ़ रहे हैं अगदम पढ़ा रहे हैं आप भी इंज्वाए लो हरे एक सब्जेक्ट को इंज्वाए लो उसको दोस्त बनाओ उसके साथ गपिया उसके साथ जाम पे जाम टकड़ाओ अम मस्ती में पढ़ो यह नह चीट पढ़ो ठेक है स्टूडेंट तो मिलते हैं अगले क्वेस्टन पर ठेक एक क्वेस्टन हम कर लेते हैं और आपको अब देखिए स्टूडेंट एक क्वेस्टन है बीना बीना का है क्वेस्टन की बीना का मतलब होता है बीना मतलब के बीना इसका एक एक जामपल हम यहां पर वह लगेगा वीना वीना वीनी में कनफ्यूज हो जाता है बहुत बच्चा अब बच्चे तहाय तो तो क्या होना चाहिए धर्म बीना कारे ना चलीति इसका हिंदी बताएं कि धर्म के बीना धर्म बिना मतलब बिना काड़े मतलब काम न का मतलब न चलता है कि धर्म के बिना कोनो काम नहीं चलता है धर्म भी करना चाहिए बहुत लोग काता है कि हम कहें धर्म करें भाई नहीं धर्म करो दान उन दो अब यह नहीं कि 10 रुपया कमारे हो तो 10 रुपया दान दो नहीं 10 वाटराaina मोनेोंन पता सकता आ रहा है कि धार्म के चल। ही के-बकization कर रुपयाति हमको दान में दिजिएेगा बडाई रुकी जाता ह Ki धर्म बीना काम नहीं चलता है शो कहना चाहर है नहीं आयों सब्सक्राव पहने आप्वेप आप्या अगर मैं कहूं एहां पर मैं लिख दू, भाया, खाना लिख दू, रबारवा किधा रही है, खाना लिख दू, खाना के बीना काम नहीं चलेगा, देखा आपने की खाना है, धर्म है, पैसा है, लेकिन यह अब्या जो है, हेरा है, हेरा, केतनों मार्य invoice यह, बदलने का नाम नहीं ले रहा है, तो आज के कलास में हमने क्या देखा अब्यय देखा पढ़ के बहुत मज़ा आया होगा हमको भी यकीन है और आपको भी पढ़ा के हमको भी बहुत मज़ा आया ऐसा लगा है कि हम बहुत बच्चे को पढ़ा रहे हैं ठीक है स्टूएंट तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में अब्वे का नहीं नेक्स्ट कोई गरामर का टॉपिक हो या हमारा सेमूसी का टॉपिक हो आप लोग नीचे कॉमेंट कीजिएगा कि अगला टॉपिक क्या रहना चाहिए उसी हिसाब से पढ़ाएंगे तो तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम ओके अधाब नमस्कार बाई ठीक है स्टूएंट चलिए धन्यवाद